तो सबसे पहले तो आपको और आपके पूरे परिवार को मक्र सकरांती की धेरो शिपकामना है टॉपिक पर आए तो आज हम एक important current issue cover करेंगे वो क्या है Statue of Unit जो की गुजरात की नर्बदा डिस्टिक्ट में सिथ है इसे Shanghai Corporation Organization यानि की जो SEO के 8 अजूबों में शामिल कर लिया गये है तो ये आनेवाल एक्जाम्स में आपसे जुरूर इससे question आ सकता है Question आपको confusing आएगा और किससे confuse करेगा आपको confuse करेगा Seven Wonders of the World यानि की दुनिया के जो 7 अजूबे हैं उससे related आपको confuse कर सकता है इस topic को वो क्या है आपको पता होगा कि ताज महल को साथ दुनिया के साथ अजूबों में शामिल किया गया है अब आपसे question पुछा जाएगा कि ताज महल SEO के 8 अजूबों में शामिल है या नहीं तो आपसे answer क्या होगा कि नहीं है क्यों क्योंकि जो seven wonders of the world है और जो शंगाई corporation organization के 8 अजूबे है ये दोनों अलग अलग चीज है यानि कि दुनिया के साथ अजूबों में आपका ताज महल शामिल है जब कि शंगाई सहयोग संक्थन के 8 अजूबों में शामिल आपका सिर्फ statue of unit है भारत का इसमें आपका ताज महल शामिल नहीं है तो ये चीज ध्यान में रखनी है ये आठ अजूबे SEO के अलग है और दुनिया के साथ अजूबे वो अलग है तो ये चीज आपको ध्यान रखनी है examiner confuse करने के लिए आपसे इन दोनों को mix कर सकता है तो आपको यहाँ बिल्कुल confuse नहीं होना है आगे topic की बात करें topic से बात करने से पहले अगर आप मुझे social media platform पर follow करना चाहें तो Instagram और Twitter दोनों पर मेरी ID है अगर आप रीता सर्च करेंगे तो आपको मिल जाएगी Hindi और English दोनों में लिखा हुआ है रीता तो आप मुझे follow कर सकते है Instagram और Twitter दोनों पर से मेरी ID है वापिस topic पर आते हैं तो topic कवर करने से पहले आपको Shanghai Corporation Organization यानि के SEO के बार में भी पता होना चाहिए लेकिन इसके बारे में हम अलग वीडियो में पढ़ेंगे जो हम International Organization की जो सीरीज हमने स्टार्ट की थी उसी को continue करते हुए जो next मेरी वीडियो कल आ जाएगी आपके पास पता होगा जो station offenders है वो किसका स्टाइच Yoo है सरदार पटेल जी का स्टाइच U है कीrien करश स्टाइच shrinking को ही issue के आफ स्टेज ईच rapporter किया जा सकता था ताज महल को भी शामिल किया जा हमपी जो की कनाट का मस्थित है उसे भी शामिल किया जा था फिर क्यों भारत के Statue of Unity को ही आठ जुबों में शामिल क्यों किया गया तो अगर आप न्यूस पढ़ते रहते हैं तो आपने हिंदुस्तान टाइम्स के सब्तंबर 2019 की न्यूस में देखा होगा कि Statue of Unity के अतरित तीन अन्य स्थलों को इसके रे नॉमिनेट किया गया था और वे कौन-कौन से हैं ताज महल उसके बाद हमपी जो कि कहां स्थी थे आपका करनाटका में और तीसरा है अजंता की गुफाएं या अजंता केव्ज जो कि था हैं आपका महारास्टर में सित है तो पहले इन तीनों को नॉमिनेट किया गया था SEO के आठ हजूबवों में शामिल करने के लिए कि इन में से एक को इसमें शामिल किया जाएगा भारत की तरफ से लेकिन इनको cancel कर दिया गया और last में जो final हुआ वो क्या था आपका statue of unity जो इनकी आपका सर्दार प्रटेल के लिए statue है उसे SEO के 8 हजूबों में शामिल किया गया ठीक है तो इस तरह कुछ आपका statue of unity नोमिनेट हुआ SEO के 8 हजूबों में शामिल होने के लिए अब हम देखते हैं कि ये 8 हजूबों की जो ही सूची है आखिर बनाई ही क्यों गई तो SEO के total कितने सदस्य हैं शंखाई कोरपरिशन ओर्गनाजिशन के total 8 सदस्य देश है और इन सदस्य देशों के बीच में टूरिज्म को बढ़ावा देने के लिए अवागमन को बढ़ावा देने के लिए इन अजूबों की लिस्ट बनाई गई है ताकि यहां के इन 8 देशों के लोगों के आपस में टूरिज्म को अवागमन को और प्रोचसाहित किया जा सके अब आठ अजूबों में से भारत का तो स्टेच ओ फ्यूनिटी है हमें पता लग गया अब हमें अन्य देशों के अजूबों को भी पता करना है यान की आठ में से साथ जो अन्य देश है उनके बीबार में हम पता करना है कि उनके किस स्थल को इन अजूबों में शामिल क्या गया है तो एके करके हम उनकी लिस्ट देख लेंगे उन आठ देशों का सबसे पहले तो आपको नाम पता होना चाहिए कि वे कौन-कौन से देश है और एके करके उनके आगे हम देखेंगे कि उनके कौन से स्थल को इस लिस्ट में शामिल क्या गया है तो सबसे पहले हम लिखेंगे किसका नाम? अपने ही देश का, मतलब भारत का तो आठ सदसे देशों में पहला देश है इसका भारत, इंडिया पहले हम नाम निखलेते हैं, उसके बाद एक की करके उसके स्थलो के नाम देख लेंगे इंडिया, पाकिस्तान, चाइना, रशिया, रूस, उसके बाद उजबेकिस्तान, ताजिकिस्तान, कजाकिस्तान, और लास्ट है आपका किर्गी स्थान, तो ये हैं आपकी 3, 4, 5, 6, 8, तो ये आपके आर्ट सदसे देश हैं, शंखाई कोप्शन और्ग्राइज़िशन या शंगाई सहयोग संक्थन के, आप इनके अलग-अलग अजूबियों शामिल किये गए हैं इस लिस्ट में, इंडिया का कौन है, भाई, अभी तो हम बात करी रहे हैं, Statue of Unity, Statue of Unity के बाद, पाकिस्तान के हम बात करें, तो पाकिस्तान का जो स्थल शामिल किया गया है, तो वो है आपका, The Great, Royal, Mughals, तो पाकिस्तान के, जो मुगलो की सांस्कृतिक दरोहर है, जो कि कहा है, पाकिस्तान के लाहोर में, उसे इस लिस्ट में शामिल किया गया है, तो यह पता होना चाहिए, मुगलो की सांस्कृतिक दरोहर, जो कि पाकिस्तान के लाहोर में है, उसे भी शामिल किया गया है तीस रहा आता है आपका चाइना और चाइना का शामिल किया गया है दा इम्पीरियल पैलेस ओफ दामीन तो पाकिस्तान की सांस्कितिक दोहर दोहर जो लाहोर में है उसे चाइना के दा इम्पीरियल पैलेस ओफ दामीन को इन आठ जीवों में शामिल किया गया है तीसरा है रश्या रश्या के रिंग दी गोल्डन रिंग तो गोल्डन रिंग जो की काफी स्थलो की एक रिंग की तरह बनाया हुआ है उनको शामिल किया गया है उज़ पेकिस्तान उज़ पेकिस्तान का शामिल किया गया है पो आई कैलान तो पो आई कैलान एक कॉम्प्लेक्स है जो की शामिल किया गया है नेक्स है आपका ताजिक Kazakhstan, Tajikistan का एक Palace है Palace, Nawruz उसके शामिल किया गया है Next है आपका Kazakhstan, Kazakhstan क भी शामिल किया गया है आर्चिलोजिकल कॉम्पलेक्स तमगली तो इसे शामिल किया गया है तक्यजागिस्तान आर्केलोजिकल कॉम्पलेक्स तमगली और लास्ट आपका बज़ा है किर्गिस्तान और किर्गिस्तान की एक जील है लेक इसेक कुल जो की पूरी रूप से प्राकर्तिक है मानम का इसमें कोई हसक शेप नहीं है तो जील है ये आपकी लेक इसेक कुल जो किर्गिस्तान की है तो इन आठ अजुबों को आपके शंगाई कोर्परिशल और और जुबों में शामिल किया गया है तो ये था आपका आज का पूरा टॉपिक के बार में, करंट इशू है, आपको पता होना चाहिए, सबसे पहले तो कि स्टेच ओफ यूनिटी को इस लिस्ट में शामिल किया गया, इसके कौन कौन से सदस्य देश है, उनके कौन से स्थलो को शामिल किया गया, ये चीजे आपक क्या उदेशी है, ये सब डिटेल में हम इसकी नेक्स वीडियो में पढ़ेंगे, देखेगा जरूर, कल ही मैं इसकी अगली वीडियो डाल दूँगी, आप भूर धील करते हैं कई बार, ये टोपिक को बिलकुल मत छोड़ेगा, कुछ और छोड़ दीजेगा, लेकिन ये ट किसकरांती की धेरो, शुबकामनाए, धन्यवाद, थैंक्यू